हेलो फ्रेंट्स आइए मैं दिखाती हूँ आज मैं आपके लिए क्या लेकिया हूँ गैस करिए क्या है वाओ सर्प्राइज ओपैन यह है आप बताएए यह क्या है मुझे लगता है सब लोग तो जानते हैं यह है ठिक हुआ यह एकदम सेंपिल सा आटे का बरसाथ के मौजम म कुछ कुछ खाने का मन करता है थंडा थंडा मीठी मीठा हल्का मीठा सा ठेक हो आप बना सकते हैं यह देखिए बहुत ही अच्छा आइए तो फ्रेंट्स में आज आपको बताती है इसकी रेसिपी कैसे बनती है सबसे पहले आपको गेहूं काटा लेना है तिक पर आपको न सबस्क्रीम वाइब कर गेहूं कि यह आपको 200 घी रेना दिश एक और साथ में आपको इसए हैं हमारे पास ऐसा ही कुछ आ है आप सल तु मार्केट में पावडर मिलते हैं तो ौ मेरे पास ऐसा ही गुड़ता इसको सेट करने के लिए इसमें आप वॉट बाटर डाल सकते है होड़ वॉटर होड़ा सा डाल कि बॉंटीटी में डालके अपको कुछ देर के लिए रख दीचभ अब इसो कुछ देर के लिए रखा हुऊ फिर आपको कि में इसको सिक अविए नहें अब पर singles रखिण है maior अब अब बोड़ को छान लीजिए कि अब देखिए मैंने इसको छान लिए कि इसमें से कोई भी लंप्स न रहे नहीं तो वह को खाने में कहीं मीठा ज्यादा कहीं मीठा कम लगेगा अब आपको एक परात लेना है उस परात में सिंपल ही यहों के आटे को डालिए और आपके और जितन विसाम अगREE उसको आपस इसमें डाल दिए मैंने गरी का बुरादा लिया आप इसको डाल दीके अ पर यह सघ्य मैं लेट यह को मैंने पहले से प्धे माटिश को पर देंगा दॉ हाजॉ । आपको गुड़कास अफर्ले हम हमें ड्राइ ही सब करना है ज़या है आपको छा जितना आपके पास टाइम है उसके लिए उसको सेट कर दीजिए आप किसी जीस से भड़ता रख दीजिए जिससे ये डो आपका सॉफ्ट हो जाएगा हमने इसको वन आवर के लेफ्ट कर दिया जिन आप गैस वान करिए अब आप अपने डो को लीजिए कराई में गी डाला और एक बड़ी बना लीजिए पूरी किया रोटी जो भी है वो बड़ा सा बना लीजिए देन आप छोटी सी ग्लास या कटोरी जो आपकी घर में अब लेबिल हो उससे इसको चोटे-चोटे स्मॉल पीसे में कट कर लीजिए इससे क्या होगा आपका टाइ अच्छे से गी निकाल नीचेगा और आप इसको को चाहिए थेक वड़ी नहीं बनेंगे घर में अब इसको आप एक लेट पे निकालका शेलो फ्राई करना होगा अब अब आप इसको कड़ाई में डाल दिया है इसको अब देखिए मैंने इस सारे ठेक वर कर निकाल देखि यह मैंने इतना थेकवा बना लिया तो फ्रेंड्स आप लोग इस थेकवा को खाईए और इंजॉय करिए और आप लोग भी इस बारिश के मौसम में इस थेकवा को बनाई बनाईए और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक और कमेंट जरूर करिए ज़ेगा थैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो बाइए